हाई दोस्त आज मैं आपको बताता हूं यह चार इंच की दूरी पे लगा हुआ है डंडी जो गोला है पावना डेड़का है आए आपको आगे दिखाते हैं बहुत सारा दूर तक रेलिंग लगा हुआ है देखिए आए इधर से आपको दिखाते हैं देखिए किन्दा रेलिंग है अगर यह डिजाइन पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब दोनों करिएगा ताकि हम कोई भी रेलिंग अगर अपने चैनल पर डालते हैं आपके पास आराम से पहुच जाएगा आप देख सकते हैं इसे लगवा सकते हैं दिखिए जो नीचे कैप को पर तो ग लगा हुआ है यह जो होल माला गया है उसको ढकने के लिए ओ यह एक ततरह से एक सुंदर भी लगता है निंगा नहीं दिखता है उसे प्रकार से बेस डाला गया है देखेटर ही इनची का यह पिलर ढला गया है इसमें जो शरिया को इस पीलर को तोड़ के सरीय को में बेल्डिंग कर दिया गया ताके एकदम मजबूत हो जाए बाद में पलस्तर हो जाएगा मजबूती एकदम बडिहां से हो गई है आएए आपको इधर भी दिखाते हैं देखें कितनी कितना सुन्दर दिख रहा है इधर भी ट्राका मारा गया है बढ़ एकदम देखें आपको लेकी चलते हैं जितना बड़ा रेलिंग हैं् of बहुत मकान है उसे लगा हुआ है yam लगा रहे हैं हम लोग यहां देखे और आगे आईये आपको दिखाते हैं सब किसल इह हां पर थूरके बेल्डिंग मारा गया है कि इधर से उपर से मारा गया देखिए यहां तोड़के यहां भी बिल्डिंग मारा गया ताकि पाइप निकलने ना पाए कोई भी जटका देने से निकलेगा ने देखिए कितना दूर तकरेलिंग लगा हुए यह कितना सुन्दर दिख रहा है इसके लुक अलग ही बन गई है दोस्तों प्रेंस आपको भी रेलिंग लगवाना है इसी तरह से लगवा सकते हैं देखिए जो पीलर ढ़ा गया है 6 इंच हे तेखिए है तो तेखिए यह वी फीटिंग चालो है उधर हो गया है इधर भी ब्रणिर प्रमे 46 इंज दॉंड गया है ओक यह तरह से भतिचर रहें हैं एक तरह से होल मारा रहे है एक तरस उपर वाली पाइब को दोल आभी रहे हैं, देखिए निशान लग चुका है, देखिए दो लड़के होल भी मार रहे हैं, इसी तरस होल मार के डाल के टाका भी मार दिया जाता है दोस्तों, आइए आपको और आगे तक दिखाते हैं, देखिए सब निशान लग चुक और साड़े दस फिट के दूरी पे पीलर लगा हुआ है अगर डिजाइन पसंद आया है तो इस चैनल सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिये के दोस्तों